हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है BIKRAM और स्वागत है आप लोगों का मेरे channel English Literature with BIKRAM में। तो आज हम डिस्कस करेंगे the play Death Of A Salesman by Arthur Miller. तो फ्रेंड्स, किसी भी प्ले को समझने के लिए हमें उसका थीम और कैरेक्टर्स को ध्यान से समझना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए, जो इस प्ले का थीम है वो है denial, contradiction, order versus disorder, यानी कि किसी भी चीज़ को ना मानना, सत्यता को ना मानना और जो कुछ भी है उसके खिलाफ। और यहाँ पे कैरेक्टर्स देख लीजिए, जो विली लोमन है पहला कैरेक्टर, वो head of the Loman family, एक तिरसठ साल का बुढ़ा आदमी है और उसका बेटा है बीफ, विलिस एल्डर सन, यानी कि उसका विली का बड़ा बेटा है बीफ। और हैप्पी, हैप्पी है विली का छोटा बेटा। बेन विलिस डेड ब्रदर, विली का मरा हुआ भाई है। लिंडा विलिस वाइफ, विली की बीबी है लिंडा। और यहाँ पे देखिए चार्ली, जो कि विली का नेबर है और उसका बेटा बर्नार्ड, जो एक लॉयर है। Death Of A Salesman जो Arthur Miller ने लिखा है वो पब्लिश हुआ 1949 में और इसे ट्वेंटीथ सेंचुरी का one of the greatest play कहा जाता है। इस प्ले में यही दिखाया गया है कि हमें ज़िंदगी में अच्छे से रहने के लिए या सक्सेस पाने के लिए प्रैक्टिकल नॉलेजेस के साथ-साथ किताबी नॉलेजों का भी सहारा लेना पड़ता है। ज़िंदगी में सब कुछ ही अनमोल है। ये जो प्ले है ये सोसाइटी के झूठे आइडियल एक कॉमन मैन को कैसे बर्बाद कर सकते हैं इसके ऊपर आधारित है। ये एक अनसक्सेसफुल बाप और दो अनसक्सेसफुल बेटे के ऊपर ही आधारित है। विली लोमन जो कि फैमिली का हेड है वो एक ट्रेवलर है, बिजनेस ट्रेवल करता है और उसे कोई भी पैसे वैसे नहीं मिलते, वो एक कमीशन पाके कमीशन की लाइफ जी रहा है। बीफ जो है वो एक असिस्टेंट बायर का असिस्टेंट है, जो कि एक मिनी असिस्टेंट भी कहा जाता है। तो वो अभी घर पे आके खेतों में काम कर रहा है। विली जो है वो अपने पुराने दिनों को याद करता है कि जब वो अपने बिजनेस ट्रिप से घर आता था तो उसके दोनों बेटे के लिए वो एक हीरो था। विली और उसका पड़ोसी चार्ली इन दोनों के थिंकिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। विली प्रैक्टिकल नॉलेजेस के ऊपर ज़्यादा विश्वास करता था और ये मानता था कि चार्ली जैसे लोग जो कि किताबी नॉलेज के ऊपर ज़्यादा विश्वास करते हैं, वो लोग एकदम बेवकूफ़ है। लेकिन विली और उसके दोनों बेटे उनकी फैमिली के पास अपने बिल तक चुकाने का पैसे नहीं थे। वो एवरी वीक चार्ली से पैसे मांगते थे। चार्ली ने एक बार विली को जॉब भी ऑफ़र किया, लेकिन विली ने साफ इनकार कर दिया। एक दिन चार्ली विली के घर आया और दोनों कार्ड खेल रहे थे। तब विली ने अपने पुराने दिनों को याद करके बहुत पछतावा किया कि काश वो अपने मरे हुए भाई बेन, जो कि डायमंड बिजनेस करता था, उसके साथ उसने बिजनेस क्यों नहीं किया। उसके नेक्स्ट मॉर्निंग उसकी बीबी के रिक्वेस्ट पर विली अपने बॉस से जॉब मांगने के लिए गया ताकि वो अपने घर के पास ही नौकरी करे और उसे कहीं दूर ट्रैवल करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि अब विली बुढ़ा हो चुका है। लेकिन विली का बॉस अभी मर चुका था और उसका बेटा ही सब कुछ संभाल रहा था। तो विली वहाँ जाके उसने उसके बेटे को बहुत रिक्वेस्ट किया कि उसे घर के आसपास ही कहीं जॉब दे दे, लेकिन ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के वजह से उसने उसे काम से ही निकाल दिया। उसके बाद ना चाहते हुए भी विली चार्ली के ऑफिस गया और उसने देखा कि उसका बेटा बर्नार्ड, जो कि एक बहुत सक्सेसफुल लॉयर हो चुका था, और उसने मन ही मन में अपने बेटे बीफ और चार्ली के बेटे बर्नार्ड को कंपेयर किया और ऐसा सोचा कि उसका बेटा कहाँ रह गया और एक ही क्लास में पढ़ते थे दोनों, बर्नार्ड कितना बड़ा लॉयर बन गया। विली के दोनों बेटे बीफ एंड हैप्पी प्लान बनाते हैं कि वो आज अपने फैमिली के साथ डिनर करेंगे। कुछ दिनों पहले बीफ सोच रहा था कि वो एक स्पोर्ट्स गुड्स के ऊपर बिजनेस खोलेगा और उसके बॉस से लोन मांगेगा, लेकिन बीफ का लोन कैंसिल हो गया। तो बीफ ने हैप्पी से बोला कि मेरा लोन कैंसिल हो गया, लेकिन हैप्पी ने बीफ को बोला कि ये बात उसके पिताजी को ना बताए ताकि उनकी उम्मीद ना टूटे। और उसके बाद विली ने खुद आकर डिनर में बैठकर उसे कहा कि उसकी जॉब चली गई है।
तो वहाँ पे बीफ थोड़ा सेंटिमेंटल हो गया और उसने अपने फादर से बोला, आपकी वजह से हम दोनों भाइयों का जीवन पूरा नर्क हो गया है। तब विली भी सोच रहा था कि उसकी वजह से उसका बड़ा बेटा बीफ का पूरा स्टडी का करियर ख़त्म हो गया, क्योंकि बीफ ने विली को होटल के रूम में एक लड़की के साथ पा लिया था और उसके बाद उसने हाई स्कूल की पढ़ाई भी छोड़ दी। इस तरह से आर्गूमेंट होने के बाद बीफ और हैप्पी दोनों दो कॉल गर्ल्स के साथ उस होटल से चले गए। घर लौटने के बाद विली की वाइफ वो बहुत नाराज़ हो जाती है उसके दोनों बेटे के ऊपर कि उन दोनों ने अपने बाप से ऐसे क्यों बर्ताव किया। उसके बाद बीफ बहुत शर्मिंदा हो जाता है और वो अपने पिताजी के पास अपोलॉजी करने के लिए जाता है। तो वहाँ पे विली आधी रात को कुछ बीज बो रहा था, तो वहाँ पे जाके भी बीफ अपने बाप से आर्गू कर लेता है कि आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं किया और हम लोगों का ज़िंदगी भी बेकार कर दिया। विली ये सोचता है कि अगर वो मर जाए तो उसके इंश्योरेंस के पैसे उसके घर वालों को मिलेंगे, शायद तब वो काम आ जाए अपनी फैमिली के। और ऐसा सोचने के बाद विली ने अपनी गाड़ी ली और बाहर जाकर अपने खुद का एक्सीडेंट करवा लिया। उसके फ्यूनरल में चार्ली आए, उसका बेटा बर्नार्ड आया और उसकी अपनी फैमिली भी थी। तो वहाँ पे लिंडा जो है वो सोच रही थी कि उसके हस्बैंड ने जीते जी जो नहीं कर पाए वो उन्होंने मरने के बाद कर दिया। उनके इंश्योरेंस के पैसे से सारे कर्जे चुकते हो गए। और वहीं पे बीफ सोच रहा था कि उसने अपने बाप को पूरी लाइफ को बर्बाद करते हुए देखा और ऐसे ही आखिर में उनकी मौत हो गई। और चार्ली जो है वो ये सोच रहा था कि विली ने अपनी पूरी लाइफ एक सेल्समैन की तरह गुजारी, उसने अपनी ज़रूरतों के लिए अपने सपने को बेच दिया। चार्ली के इस पर्सपेक्टिव और पॉइंट ऑफ व्यू से ही इस नोवेल को डेथ ऑफ द सेल्समैन का रूप दिया गया। तो फ्रेंड्स, हमने इस नोवेल में देखा कि हमें किताबी नॉलेज और प्रैक्टिकल नॉलेज दोनों का सहारा लेकर ही ज़िंदगी में सक्सेस मिलता है। विली बहुत ही एक लापरवाही से अपनी ज़िंदगी जी रहा था। उन, उसने हमेशा ही किताबी नॉलेज को बेकार समझा और उसका खामियाजा विली को पूरी ज़िंदगी में भुगतना पड़ा। तो यही था इस प्ले का main theme. I hope friends आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.